नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अम्बरीश, स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे YouTube channel Ambrish tech info में। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप किसी भी फ़ोटो के background को कैसे change करेंगे। चाहे आपकी फ़ोटो की background कोई सा भी हो, आप सिंगल क्लिक में किसी भी फ़ोटो के background को बहुत आसानी तरीके से change कर सकते हैं। तो सो गाइज, आज के वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि वो कौन सा कमाल का एप्लीकेशन है जिस एप्लीकेशन के माध्यम से आप किसी भी फ़ोटो के background को ईजिली तरीके से change कर सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं कि हम Photo के background को कैसे रिमूव कर एक एचडी क्वालिटी की background को वहां पर लगाएंगे। इसके लिए आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा। उस एप्लीकेशन का नाम है, यहाँ प्ले स्टोर को ओपन करेंगे, यहाँ पर आप सर्च करेंगे फ़ोटो रूम। उस एप्लीकेशन का नाम है दोस्तों फ़ोटो रूम। यहाँ से आप उस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, इसका आइकन कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा। तो इस एप्लीकेशन को आप यहाँ से इंस्टॉल कर लेंगे। मैंने ऑलरेडी इसे इंस्टॉल कर लिया है, तो आप इसे इंस्टॉल कर लेना। इंस्टॉल करने के बाद फ्रेंड्स, इस एप्लीकेशन को आपको ओपन कर लेना है। फ्रेंड्स, इस एप्लीकेशन को ओपन जब आप करेंगे तो यहाँ पर आपको साइन करने के लिए, साइन इन करने के लिए आप आपसे कोई भी यहाँ पर प्रोसेस नहीं मांगेगा। ये विदाउट साइन इन के भी आप इसे यूज कर सकते हैं। यहाँ पर आपको रजिस्टर करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो फ्रेंड्स, जैसे आप इसे ओपन करेंगे तो आपको इस तरीके से यहाँ पर इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे लिखा दिखेगा आपको स्टार्ट फ्रॉम फोटो, इस पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद जिस भी फोटो के background को रिमूव करना चाहते हैं आप गैलरी से जाकर उसे सेलेक्ट कर देंगे। ये एक ये फोटो है जिस पर मैंने यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया है। इस फोटो की background को हम change करेंगे। इस पर क्लिक करेंगे तो ये देखिए इस तरीके से प्रोसेस करेगा और यहाँ पर डिफरेंट टाइप के यहाँ पर पिक्चर्स आपको देखने को मिल जाएंगे। जिस भी पिक्चर आपको अच्छी लगती है और उस उस लुक में आप अपने फ़ोटो को बनाना चाहते हैं तो यहाँ पर ऑटोमेटिक जनरेट होके आ जाएगा। बस आपको क्लिक कर उसे डाउनलोड कर लेना है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको एडिट करने भी कोई दिक्कत नहीं होगी। विदाउट एडिटिंग के आप यहाँ से एक एचडी क्वालिटी की फ़ोटो आप बना करके उसे डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर आप ऊपर देखेंगे, यहाँ पर क्लासिक लुक दिया हुआ है, जिसमें आप देखेंगे यहाँ पर background एकदम वाइट है। यहाँ पे देखेंगे background पीएनजी में दिया हुआ है। यहाँ पर जो background ऑलरेडी था उसको यहाँ पे दिखा रहा है। तो अगर आप चाहते हैं कि आपके फ़ोटो का क्लासिक लुक हो तो आप क्लासिक को चूज कर सकते हैं। अगर आप अपने फ़ोटो को प्रोफाइल पे लगाना चाहते हैं और आपको कोई Profile photo बनाना हो तो यहाँ से आप Profile Photo Photo बना करके डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद आप देखेंगे कुछ प्रोफेशनल प्रोडक्ट इमेज दिया हुआ है, जहाँ पर आपके फ़ोटो यहाँ पे शो हो रहे हैं। तो ये लेकिन दोस्तों ये यहाँ पर आप देखेंगे केवल दो ही फ़ोटो ऐसा है जो आपको फ्री में मिल रहा है, बाकी प्रो है तो इसको आप रहने देंगे। उसके बाद आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे सोफीफाई टेम्पलेट्स यहाँ पे दिया गया है। तो अगर आप टेम्पलेट्स में भी इसको यूज करना चाहते हैं, अगर आप टेम्पलेट के रूप में इसे वहाँ पर लगाना चाहते हैं एज ए टेम्पलेट, तो आप यहाँ पर इसे भी डाउनलोड कर कर सकते हैं। उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर मैगजीन कवर है। अगर आप अपने फ़ोटो को मैगजीन कवर पे लगाना चाहते हैं तो आप मैगजीन कवर पे भी लगा सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर बहुत सारे डिफरेंट टाइप के कैटेगरीज दिए गए हैं, जहाँ पर जैसे भी इमेज आपको यहाँ पर अच्छा लग रहा है जिस भी कंडीशन में, चाहे आप मैगजीन कवर वाला चूज करना चाहते हैं, या फिर आप किसी क्लॉथ्स पर आप अपने इमेज को रखना चाहते हैं, या फिर आप प्रोफाइल डीपी के रूप में रखना चाहते हैं, वो आपकी चॉइस है। उस हिसाब से आप यहाँ पर जाकर के अपने फ़ोटो को यहाँ से सेव कर लेंगे। मैं आपको एक प्रोफाइल पिक्चर के लिए फ़ोटो बना बनाकर दिखा रहा हूँ। मुझे एक प्रोफाइल पिक्चर की ज़रूरत है, तो यहाँ पर बहुत सारे लुक यहाँ पे दिए गए हैं। जो लुक आपको पसंद है उसे आप यहाँ पे चूज कर लेंगे। जैसे ये देखिए, ये वाला लुक मुझे पसंद है, जिस पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये देखिए ये ओपन हो चुका है। आप देखेंगे क्वालिटी इसकी काफ़ी बेटर दिख रही है। तो यहाँ पर आप इसे पर बीच में क्लिक करेंगे तो ये देखिए यहाँ पर एक रेक्टेंगल टाइप का बन गया है। यहाँ से आप अपने फ़ोटो को एडजस्ट कर लेंगे। जैसे ही फ़ोटो को आपको रखना है उस तरीके से आप यहाँ पर रखेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये काफ़ी अमेजिंग एप्लीकेशन है। आप देखेंगे फ़ोटो यहाँ पर रिमूव हो चुका है और एक बढ़िया सा कलर यहाँ पर जो है लग चुका है। अब फ्रेंड्स कुछ भी नहीं करना है, केवल आपको यहाँ पर फ़ोटो को यहाँ पर एडजस्ट करना है। एडजस्ट करने के बाद आ, उसके बाद आप यहाँ पे देखेंगे ऊपर आपको यहाँ पर जो है ओपन वाला टूवर्ड्स एरो दिख रहा है ऊपर, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो फ्रेंड्स जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर आपको एक्सपोर्ट के नीचे दिया है सेव टू गैलरी, इस पर आप क्लिक करेंगे तो ये फ्रेंड्स गैलरी में जाकर के सेव हो जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स देखिएगा यहाँ पर फ्रेम भी दिया गया है। अगर मान लीजिए अगर इसमें आप फ्रेम भी लगाना चाहते हैं तो आप फ्रेम पर क्लिक करेंगे। फ्रेम पर क्लिक करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर बहुत सारे फ्रेम्स भी यहाँ पे आ जाते हैं। जैसे यहाँ पर मैं इसको थोड़ा सा सही कर ले रहा हूँ, तो यहाँ पर आप फ्रेम भी यहाँ पे लगा सकते हैं। और यहाँ पर और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे अगर आप शेडो देना चाहते हैं तो शेडो दे सकते हैं। यहाँ पर आउटलाइन कुछ देना चाहते हैं तो आप आउटलाइन दे सकते हैं। यहाँ पर फ्रेम अगर देना चाहते हैं तो फ्रेम दे सकते हैं। तो मैं यहाँ पर फ्रेम नहीं दे रहा हूँ, अगर आपको अच्छा लगता हो फ्रेम तो आप यहाँ पर दे सकते हैं। यहाँ पर मैं बैक करूँगा। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स और भी आपको इमेज यहाँ पर डाउनलोड करके मैं दिखा दे रहा हूँ। जैसे अगर मैं चाहता हूं कि एक मैगजीन कवर के लिए अपनी फ़ोटो को वहां पर मैगजीन कवर पे लगाऊं, तो जो भी आपको मैगजीन यहां पे अच्छा लग रहा है उसको उस पर आप क्लिक कर देंगे। जैसे ये वाला हमें अच्छा लग रहा है तो इस पर हम क्लिक करेंगे। उसके बाद ये देखिए मैगजीन पर आपकी फ़ोटो कुछ ऐसे दिखेगी। तो यहाँ पर अगर एडजस्ट करना है तो बीच पे क्लिक करेंगे, इस फोटो को थोड़ा सा एडजस्ट कर लेंगे। अगर आप चाहते हैं कि ऊपर जो फोटो लिखा है इसको आप यहाँ से रिमूव कर दें तो यहाँ पर क्लिक करेंगे, ये सिलेक्ट हो जाएगा। नीचे आप देखेंगे डिलीट का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर क्लिक करेंगे तो ये डिलीट हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स ये ये जो है मैगजीन पिक्चर है जो आ, देखने में इतना बहुत इसका अमेजिंग लुक लग रहा है। तो अगर आप चाहते हैं कि इस जो है मैगजीन को आप डाउनलोड करें जिसमें आपकी फ़ोटो लगी हो, तो यहाँ पर ऊपर देखेंगे टूवर्ड्स वाला एरो दिख रहा है, इस पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर शेप टू गैलरी यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिल जा रहा है, इस पर क्लिक करेंगे तो ये ऑलरेडी आपके गैलरी में जाकर सेव हो चुका है। तो यहाँ से फ्रेंड्स आप डिफरेंट कैटेगरीज के यहाँ पर आप जो है इमेज को बना सकते हैं, चाहे वो अपना प्रोफाइल पिक के लिए बनाए, चाहे वो मैगजीन कवर के लिए बचाएँ बनाए, या आप जो है किड्स के क्लॉथ्स पे लगाना चाहते हैं तो भी आप लगा सकते हैं। कोई स्टाइलिश जो है अगर आप फोटो बनाना चाहते हैं तो भी बना सकते हैं। यहाँ पर सत्तर स्टाइलिश यहाँ पर फोटो फ्रेम दिया है, जहाँ पे आप इसे सिलेक्ट करके अपने फोटो को मॉडिफाई कर इसे जो है आप यूज कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर देखिएगा ये वाला लुक मुझे काफ़ी जो है श्योर लग रहा है, काफ़ी अच्छा लग रहा है। अगर मैं अगर आप चाहते हैं कि इसका background इसी तरीके की हो, तो यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है, आप क्लिक करेंगे तो ये ऑटोमेटिक सेट है, केवल आपको जाकर के इसे डाउनलोड कर लेना है। यो टूवर्ड वाले एरो पर क्लिक करेंगे, नीचे आप देखेंगे एक्सपोर्ट लिखा हुआ है, नीचे आप देखेंगे सेव टू गैलरी है, इस पर आप क्लिक करके इसे सेव कर सकते हैं। अब फ्रेंड्स मैं आपको दिखाता हूं कि जो Photo मैंने यहां से एडिट करके सेव किया है वो आपके गैलरी में कहाँ है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स गैलरी में आप जाएंगे, जैसे गैलरी में जाएंगे देखिए रिसेंट पे आप क्लिक करेंगे, देखिए फ्रेंड्स फ्रेंड्स मैंने ये वाली जो है अभी मैं आपको यहाँ पर दिखाया था बना करके, तो ये देखिए ऑलरेडी सेव हो चुका है। इसकी पिक्चर क्वालिटी भी आप देख सकते हैं, काफ़ी अमेजिंग पिक्चर क्वालिटी है, कोई इसमें डलनेस नहीं है, काफ़ी लाइट इमेज यहाँ पे दिया गया है। तो फ्रेंड्स इसमें आप क्वालिटी भी पा जाएंगे और आपको बहुत सारी एडिटिंग की ज़रूरत नहीं है। आप आप कैसा भी, कोई ज़रूर नहीं है कि आपका जो background हो ग्रीन ही हो, कैसा भी background हो आप इजीली तरीके से रिमूव कर सकते हैं। दूसरा वाला Photo ये था जो मैंने यहाँ पर एक मैगजीन कवर के रूप में दिखाया था आपको, तो ये था। और तीसरा जो मैंने यहाँ पर प्रोफाइल के लिए बनाया था, तो ये ये Profile photo है, आप इसका यूज कहीं भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये काफ़ी अमेजिंग एप्लीकेशन है और आपको इसका इस्तेमाल कर लेना चाहिए, क्योंकि हमें जो है हमेशा कोई भी किसी भी Photo की background रिमूव करने की जो है ज़रूरत पड़ती है। ऐसे में हम Photoshop के माध्यम से या बहुत सारे एप्लीकेशन हैं, बहुत सारे सॉफ्टवेयर हैं जिन्हें हम इंस्टॉल करके फिर जाकर उसे रिमूव करते हैं, तो वहाँ पर क्वालिटी भी आपको कम मिलती है और आपके हिसाब से आप उसे एडिट नहीं कर पाते। तो इस एप्लीकेशन का आप इस्तेमाल कीजिए, इसमें बहुत सारी टेक्निकल नॉलेज की ज़रूरत नहीं है, आप सिंगल क्लिक में अपने Photo को यहाँ पर बनाकर उसे आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये video आपको कैसा लगा, उम्मीद करता हूँ अच्छा लगा होगा। अगर ये video आपको पसंद आया है तो आप हमारे चैनल Ambrish teck info को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, क्योंकि मैं ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव video आप लोगों के लिए लेके आता रहता हूँ। तो चलो मिलता हूँ फिर एक नई video के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।